तो मेरे भाई कैसे हो आप सब, स्वागत है आपको हमारे और एक न्यू वीडियो पर। तो भाई आ चुका हूँ और एक न्यू Airtel APN setting के साथ, जहां पर आज मैं आपको ऐसा APN setting बताने वाला हूँ जिसको करने के बाद आपका इंटरनेट और भी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हो तो पिंग इशू भी बहुत ज्यादा कम देखने को मिलेगा। तो भाई कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक वॉच करिए। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग वीडियो देख के चले जाते हो और सब्सक्राइब नहीं करते हो तो दूसरी बार आपको इसी तरह की लेटेस्ट APN setting नहीं मिलेगा। तो प्लीज यार सब्सक्राइब करना मत भूलो। तो चलिए वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। हाँ तो भाई इस APN को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग को ऑन कर देना है। सेटिंग को ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा SIM card and mobile network का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बोलेगा जिस भी Airtel Sim से आप अपना इंटरनेट यूज करते हो उसको सिलेक्ट करने के लिए, तो मैं यहाँ पर वन सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स देखने को मिल जाएगा। ये सेटिंग अलग अलग फोन से अलग अलग रहता है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नेम्स ढूंढ लेना। ढूंढने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की तरफ दिख जाएगा प्लस का आइकॉन, तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको लेके आ जाएगा एडिट एक्सेस पॉइंट पे। फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आप देख सकते हो नेम का ऑप्शन है, तो आपको नेम के ऑप्शन पे टैप करना है। नेम के ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहाँ पर आपको ए कैपिटल में लिखना होगा। लिखने के बाद आपको यहाँ पर I R T E L small letter में लिखना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर स्पेस देना है, जी कैपिटल में होना चाहिए और यहाँ पर आई स्मॉल लेटर में, फिर से जी कैपिटल में और यहाँ पर ए स्मॉल लेटर में गीगा लिखने के बाद यहाँ पर साथ ही आपको कैपिटल में तीनों नेट लिख देना है। जैसे ही आप नेट लिखोगे तो यहाँ पर आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फोर यहाँ पर लिख देना है और साथ में जी कैपिटल में होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर Airtel गीगा नेट फोर जी लिख देना है। लिखने के बाद ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद सेकंड के ऑप्शन पे आपको APN का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद स्मॉल लेटर में आपको एयरटेल लगा देना है। एयरटेल लिखने के बाद यहाँ पर साथ ही आपको जीपीआरएस लगा देना होगा, तो यहाँ पर स्मॉल लेटर में सो भी होना चाहिए। जीपीआरएस लगाने के बाद यहाँ पर डॉट सी ओ एम लगा देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो APN है वो पूरी तरह से बन चुका है। सो भी स्मॉल लेटर में Airtel GPRS dot com लिख देना है। लिख के ओके कर दीजिए। APN को ओके करने के बाद आपको यहाँ पर proxy not set, port not set रहने देना है। Then उसके बाद यूजर नेम पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है, जैसे ही मैं लिख रहा हूँ ठीक उसी तरह से आपको लिखना होगा। जैसे कि एस कैपिटल में होना चाहिए। Then उसके बाद आपको पी स्मॉल लेटर में, डबल ई डी यहाँ पर ये स्मॉल लेटर में होना चाहिए। Then उसके बाद आपको बी कैपिटल में होना चाहिए और यहाँ पर स्मॉल लेटर में ओ टी लिख दीजिए। लिखने के बाद यहाँ पर आपको एक डॉट लगा देना है। डॉट लगाने के बाद गीगा नेट लिख देना है। जैसे ही मैं गीगा नेट पहले लिखा था ठीक उसी तरह से जी कैपिटल में होना चाहिए, आई स्मॉल लेटर में, फिर से जी कैपिटल में, ए स्मॉल लेटर में और यहाँ पर आपको एन ई टी कैपिटल में होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ही मैं लिखा हूँ ठीक उसी तरह से देख के आप लिख दीजिए। Then उसके बाद ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद यहाँ पर हमारा यूजर नेम सेट हो चुका है। पासवर्ड not set, server पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको डब्ल्यू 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 डॉट यहाँ पर स्मॉल लेटर में होना चाहिए। Then उसके बाद आपको यहाँ पर एयरटेल लिख देना है। लिखने के बाद यहाँ पर डॉट इन लगा देना है। ठीक है, तो इन लगाने के बाद यहाँ पर यह हमारा हो चुका है सर्वर, ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेशन टाइप पर जाना है। जैसे कि यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ऑथेंटिकेशन टाइप देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेप और चैप सिलेक्ट कर देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर APN टाइप देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में डी लिख देना है। जैसे ही मैं लिख रहा हूँ ठीक उसी तरह से लिख के ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा APN प्रोटोकॉल, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद I P V four slash I P V six select करना है, APN roaming protocol same select करना है, I P V four slash I P V six. और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको वीआरआर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो वीआरआर का सेटिंग को बताने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, ये जो APN setting मैं आपको बता रहा हूँ ये आपके स्टेट में शायद काम भी नहीं भी कर सकता है, तो आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। मेरे चैनल पर और भी Airtel APN setting है तो आप उनको देख के कर सकते हो। किसी किसी APN setting किसी किसी स्टेट में काम नहीं करता, तो इस चीज का आप ध्यान रखिए। आपको यहाँ पर जैसे ही मैं APN setting बता रहा हूँ, आप बाद में कमेंट में बताते हो कि मैंने APN setting कर लिया है पर मेरे स्टेट पर वर्क नहीं कर रहा है, नेटवर्क इंक्रीज नहीं हो रहा है, तो इसके लिए मैंने काफी सारे वीडियोस बना दिया है। आप मेरे चैनल पर जाइए, वहां पर आपको वीडियो देखने को मिलेगा, या फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके सेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज का आप ध्यान रखिए कि सभी स्टेट पर यह चीज काम नहीं करता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको वीआरआर पर आना है। आने के बाद यहाँ पर वीआरआर पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद अनस्पेसिफाइड को अनटिक कर दीजिए और यहाँ पर एलटी से लेके जीपीआरएस तक आपको सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ ठीक उसी तरह से, और यहाँ पर ओके कर दीजिए। तो अब जाके अगर आपका यहाँ पर सेट नहीं हो रहा है, यहाँ पर सेव नहीं हो रहा है, या फिर आपका कोई दिक्कत आ रहा है, जो नेटवर्क सिलेक्ट किया है वो नहीं हो रहा है, तो आपको एक चीज काम करना होगा। यहाँ पर आपको सभी अनटिक करके एल टी सिम को सिलेक्ट कर देना है, देन उसके बाद ओके कर देना है। फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको अनस्पेसिफाइड को टिक करके बाकी सबको अनटिक कर देना है और ओके कर देना है। तो अब जाके देख लेना कि आपका नेटवर्क सेव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ओके कर दीजिए। ये सब सिलेक्ट करने के बाद ओके करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए और सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आप देख सकते हो सेकंड ऑप्शन पे हमारा जो नेटवर्क है एयरटेल गीगानेट फोर जी ये आ चुका है, तो इसको सिलेक्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट करोगे तो अब जाके आपका इंटरनेट इंक्रीज होने को देखने को मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से मैं आपको अच्छी तरह से समझा पाया हूँ कि किस तरह से आपको अपने फोन पे इस APN को सेट करना है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज यार सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो देख के सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, तो प्लीज यार मैं आपको फिर से याद दिला रहा हूँ कि सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you so much for watching this video.